Dear students, welcome in math class. Today our topic chapter second polynomials exercise 2.4. Sum number four करेंगे आज हम फैक्टराइज। फैक्टराइज मतलब हमने गुणा के टुकड़े निकाल करने हैं, इसके अंदर फैक्टर करने हैं। सम नंबर फर्स्ट पार्ट करेंगे हम। सम नंबर फर्स्ट पार्ट में फैक्टराइज क्या करते हैं, ये हमारी polynomial है, x की पावर टू, टू हमारी मैक्सिमम पावर क्या है, तो डिग्री हमारे पास क्या हुई टू। अब हमारे पास जितनी मैक्सिमम पावर होती है हमारे उतने ही फैक्टर बनते हैं, यानी इसको सेटिस्फाइड करने वाली दो ही वैल्यू आएंगी जो इसको कंप्लीटली सेटिस्फाइड करेंगे। ओके, अब हमारे पास इसको फैक्टराइज करने का मेथड क्या है, फर्स्ट और थर्ड की मल्टीप्लाई, फर्स्ट और थर्ड की मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस का ट्वेल्व और प्लस का वन, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, यानी हमने ट्वेल्व के ऐसे टू पार्ट करने हैं। ट्वेल्व की मल्टीप्लाई क्या किया, यानी ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व होता है। अगर छोटी मल्टीपल हो तो हम ऐसे सीधा ही डायरेक्ट कर लेते हैं, यानी फिर होता है टू सिक्स जा ट्वेल्व होता है या फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है। ओके, अब इसमें से अब हमारे पास सेकंड है कि हमारे पास जो मल्टीप्लिकेशन है वो प्लस की है, इट मीन्स दोनों जो पेयर बनेंगे, यानी ट्वेल्व के हमने ऐसे टू पार्ट करने हैं, नहीं है, दोनों के पेयर के जो साइन क्या होगा, सेम होगा, या तो दोनों प्लस के होंगे पेयर या दोनों माइनस के होंगे। अब ये दोनों प्लस के होंगे या माइनस के होंगे ये चेक करेंगे हम इसकी हेल्प से। अगर मिडिल टर्म का हमारे पास जो x की पावर वन है उसका जो वेरिएबल है अगर ये माइनस का है तो दोनों पेयर हमारे क्या होंगे, माइनस के होंगे। इट मीन्स माइनस माइनस की मल्टीप्लाई ही प्लस आई है। अब वो पेयर क्या होंगे हमारे पास, देखो ट्वेल्व दोनों पेयर सेम हो तो इट मीन्स हम क्या करेंगे, दोनों को प्लस करेंगे, ट्वेल्व और वन थर्टीन हो जाएगा, इट मीन्स ये पेयर भी आपका नेग्लेक्ट हो जाएगा। सिक्स और टू एट हो जाएगा, ये पेयर भी आपका नेग्लेक्ट हो जाएगा। फोर और थ्री कितने होंगे, सेवन, ये हमारा मैच करता है, यानी दोनों पेयर क्या हो गए, हमने ट्वेल्व के यानी सेवन के ऐसे टू पेयर करने हैं, अगर मल्टीप्लाई करें तो हमारा ट्वेल्व आए और प्लस या माइनस करें तो हमारा सेवन आएगा। तो हमारे पास फर्स्ट तो number as it is twelve x square, इस सेवन को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड किया, क्या हुआ, माइनस का फोर एक्स और माइनस का थ्री एक्स, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर और थ्री सेवन आ जाएगा, और इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व एक्स की power two, minus minus plus हो जाएगा। तो हमारे पास सेम फर्स्ट और थर्ड एज इट इज रहेगा। अब इन दोनों में से इन दोनों में से कॉमन फाइंड आउट करेंगे। कॉमन क्या होता है? जो नंबर्स इन दोनों को डिवाइड कर कर सके। अब यहाँ पे फोर दोनों को डिवाइड करता है, ठीक है? और x की मिनिमम पावर बाहर निकलती है, यानी x की पावर यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है तो x की पावर वन से ही डिवाइड होगा। अब इसको हम ब्रैकेट लगाएँगे, इसको फोर से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, x को x से कैंसिल आउट, एक पावर कैंसिल आउट हो जाएगी तो हमारे पास क्या बच जाएगी, एक पावर। माइनस यहाँ से फोर को सेम को सेम से डिवाइड करते रिजल्ट हमारा वन आएगा। अब इन दोनों में से कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो दोनों को डिवाइड कर सके। यहाँ पे माइनस का साइन है तो माइनस ही आपका यहाँ पे आएगा। अब हमारे पास दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है तो हमारे पास जब जहाँ कुछ भी कॉमन नहीं होता इट मीन्स वहाँ पे वन होता है। वन माइनस वन से डिवाइड कर रहे हैं तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वन से डिवाइड करते तो नंबर हमारा सेम आएगा। यहाँ से माइनस को माइनस से डिवाइड प्लस को डिवाइड करोगे तो हमारे पास माइनस वन को वन से डिवाइड करोगे एज it is. इसमें एक है कि दोनों पेयर आपके सेम आने चाहिए। अगर दोनों पेयर आपके सेम है इट मीन्स आपकी मल्टीप्लिकेशन सही है। तो यहाँ से दोनों में सेम चीज़ है तो सेम नंबर है तो हमारा कॉमन, कॉमन मीन ये दोनों को डिवाइड। अब इसको इससे डिवाइड किया तो हमारे पास यहाँ पे सिर्फ बचा फोर एक्स, यहाँ पे माइनस, फिर सेम को सेम से डिवाइड किया तो हमारे पास सिर्फ क्या बचा माइनस वन। यहाँ से फैक्टराइज यानी टू फैक्टर हो गए हमारे पास, एक वैल्यू यहाँ से एक्स की निकलेगी और एक वैल्यू यहाँ से एक्स की निकालेगी, ये हमारे टू फैक्टर बन गए। अगर हमारे पास पावर टू है तो फैक्टर भी हमारे टू हो गए। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड पार्ट देखेंगे। अब सेकंड पार्ट में क्या है, देखो वही सेम प्रोसेस, फर्स्ट और थर्ड की मल्टीप्लाई, टू थ्री जा सिक्स, एक्स का स्क्वायर। अब सिक्स यानी हमने सेवन के ऐसे टू पार्ट करने हैं, वो इसकी हेल्प से होगा। सिक्स क्या होता है, one multiply six, two multiply three, तब भी सिक्स वन जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स। अब सिक्स हमारे पास इसकी और इसकी मल्टीप्लाई प्लस की है, इट मीन्स हमारे जो दो पेयर बनेंगे दोनों का साइन सेम होगा, या तो दोनों प्लस के होंगे या दोनों माइनस के होंगे। अब हमारे पास बीच वाला डिसाइड नंबर करता है, एक्स वाला लीनियर जो नंबर होता है कि हमारे पास दोनों, अब ये हमारा प्लस का, इट मीन्स दोनों पेयर हमारे क्या होंगे प्लस के। अब हमारे पास प्लस यानी सिक्स में वन प्लस करेंगे सेवन आएगा, ये हमारा इसको सूट करता है नंबर, और टू में थ्री प्लस करेंगे फाइव, तो ये हमारे पास ये पेयर नहीं बनेगा। अब हमारे देखो टू एक्स स्क्वेयर, अब इसके पेयर की हमने क्या, एक तो सिक्स एक्स और दूसरा वन एक्स, ओके वन लिखे या नहीं लिखे, this is your choice. Six और वन में प्लस करेंगे सेवन हो जाएगा, और सिक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, यानी मल्टीप्लाई ये आनी चाहिए और प्लस करो तो ये आना चाहिए, प्लस में थ्री।
अब हमारे पास इन दोनों में से सेम प्रोसेस है, जो दोनों को डिवाइड कर सके वही हमारा कॉमन होगा, यानी टू नंबर दोनों को डिवाइड कर सकता है, टू हमारा कॉमन और एक्स की एक पावर ही बाहर आ जाएगी। अब यहाँ से टू से डिवाइड करेंगे वन आएगा और एक्स स्क्वेयर को जब एक्स से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास एक पावर बच जाएगी। यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे थ्री आ जाएगा। यहाँ पे प्लस, अब इन दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं है, जहाँ कुछ भी कॉमन नहीं था तो वन तो सबको डिवाइड करता ही है, तो हमारे पास सेम एक्स प्लस में थ्री, वन लिखें या ना लिखें। अब हमारे पास दोनों में सेम नंबर है, सेम मतलब दोनों में हमारे पास कॉमन क्या हुआ, एक्स प्लस में थ्री दोनों में कॉमन हो गया। यहाँ से एक्स प्लस थ्री यहाँ कॉमन आ चुका है, यानी इससे डिवाइड कर चुके हैं, तो हमारे पास यहाँ क्या बचा, सिर्फ टू एक्स और यहाँ पे प्लस में one. This is your two factor, power two है, फैक्टर भी आपके टू ही बनेंगे। यहीं से वैल्यू निकलेगी, एक्स की वैल्यू यहाँ पे माइनस थ्री निकलेगी, यहाँ से माइनस वन बाय टू निकलेगी, जो वैल्यू इसमें कंप्लीटली इस नंबर को डिवाइड करेगी। ठीक है, यानी रिमाइंडर हमारा जीरो होगा। अब हमारे पास थर्ड प्रोसेस है, क्वेश्चन नंबर थर्ड, फोर्थ का थर्ड पार्ट, वही सेम प्रोसेस फर्स्ट और थर्ड की मल्टीप्लाई। अब इसमें देखो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में हमने क्या सीखा था कि फर्स्ट पार्ट में हमारा था यहाँ पे माइनस का साइन था, तो हमने चेक कर लिया कि दोनों पेयर माइनस के होंगे। ठीक है, मल्टीप्लाई हमारी यहाँ भी प्लस की थी। सेकंड पेयर में हमने ये चेक किया कि ये तो हमारी प्लस की थी ही, लेकिन जो हमारा पेयर था, बीच वाला नंबर था प्लस का था, दोनों पेयर हमारे प्लस के हुए। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड पार्ट में देखो प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई क्या हुई, सिक्स सिक्स जा thirty six minus thirty six, यानी हमारे पास पेयर बनेंगे जो एक प्लस का और एक माइनस का। अगर मल्टीप्लाई आपकी माइनस की है तो एक पेयर प्लस का और एक पेयर माइनस का, यानी इसके जो दो पार्ट होंगे एक प्लस का होगा और एक माइनस का होगा। अब बड़ा किसका लेंगे, अगर यहाँ पे प्लस बचा है तो प्लस का नंबर बड़ा लेंगे, अगर यहाँ पे माइनस बचा है तो माइनस का नंबर बड़ा लेंगे। अब इसको सिंपल तरीके से भी कर सकते हो या फिर आप ऐसे भी फैक्टराइज करके भी निकाल सकते हो। टू को मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे, टू वन जा टू एट, फिर टू से डिवाइड करोगे टू नाइन जा। अब यहाँ से पेयर बना सकते हो, टू टू जा फोर, नाइन जा थर्टी सिक्स, यानी सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स ऐसे बना सकते हो। अब फोर में से डिफरेंट साइन है, एक प्लस का आएगा पेयर, एक माइनस का आएगा, यानी डिफरेंट साइन है। डिफरेंट साइन का मतलब आपने नंबर को सबट्रैक्ट करना है। नाइन में से फोर गए फाइव, हमारा फाइव बचा, इट मीन्स ये पेयर हमारा शूट करता है। सिक्स में से सिक्स गए जीरो, तो ये हमारा शूट नहीं करेगा।
अब देखो सेम हमारे पास six x square as it is, इसके हमने दो पार्ट्स की, एक तो प्लस का नाइन एक्स और माइनस का फोर एक्स, यानी एक नाइन और एक फोर लेंगे। प्लस का यहाँ पे प्लस का बचा हुआ तो प्लस का बड़ा और माइनस का छोटा, और थर्ड नंबर आपका एज इट इज, ठीक है। अब यहाँ से दोनों में से कॉमन क्या निकलेगा, दोनों को थ्री नंबर है जो डिवाइड कर सकता है, दोनों में से थ्री कॉमन, एक्स का स्क्वायर है तो एक एक्स की सिंगल पावर बाहर आ जाएगी, थ्री टू जा सिक्स और एक्स की सिंगल पावर बच गई। थ्री को थ्री से डिवाइड, नाइन से डिवाइड करो, नाइन को डिवाइड करोगे थ्री से तो थ्री थ्री जा नाइन और एक्स को डिवाइड करोगे एक्स से, यहाँ पे माइनस है तो माइनस आपका बाहर निकला। इन दोनों को डिवाइड करने वाला नंबर, अब एक्स तो यहाँ पे सिंगल है, यहाँ पे नहीं है तो एक्स वाला तो हम कॉमन निकाल ही नहीं सकते, दोनों को नंबर डिवाइड कर सकता है टू। अब माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास टू एक्स, इसको माइनस को माइनस हमारे पास प्लस टू से डिवाइड करेंगे थ्री। अब ये दोनों में कॉमन है तो यहाँ से टू एक्स प्लस में थ्री कॉमन, यहाँ से थ्री एक्स और रिमेनिंग नंबर क्या है माइनस में two. This is two factor of this polynomial, ये हमारी क्वाड्रेटिक polynomial है। अब हमारे पास फोर्थ पार्ट में देखेंगे क्योंकि फोर के फोर पार्ट में डिफरेंट रूल हैं जो साइंस हैं। अब देखो मल्टीप्लाई का प्रोसेस वही, थ्री फोर जा ट्वेल्व, प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई माइनस। ये नंबर बताता है कि आपके जो पेयर हैं एक प्लस का होगा और एक माइनस का, क्योंकि प्लस माइनस की मल्टीप्लाई ही हमेशा माइनस आती है। यहाँ से तो पता लग गया कि हमारे पास दो पेयर, एक प्लस का और एक माइनस का। अब वो पेयर क्या होंगे, या तो टू थ्री जा टू सिक्स जा ट्वेल्व, या फोर थ्री जा ट्वेल्व, या वन ट्वेल्व जा ट्वेल्व। यहाँ से देखो अब डिफरेंट साइन है, डिफरेंट साइन इट मीन्स आप सब्ट्रैक्ट करोगे, सिक्स में से टू गए फोर बचेंगे, यहाँ पे फोर नहीं है इसमें ये मैच नहीं करेगा। फोर थ्री जा ट्वेल्व मल्टीप्लाई तो ठीक है, अब फोर में से थ्री गए वन, हमारे पास यहाँ वन ही बचा हुआ, यानी ये पेयर आपका मैच करेगा। तो हमारे पास पेयर बनेगा थ्री एक्स स्क्वायर। अब हमारे पास अगर माइनस है तो इट मीन्स माइनस का पेयर बड़ा यानी फोर एक्स और प्लस का पेयर छोटा माइनस फोर। अब इन दोनों में से अब नंबर तो कोई कॉमन नहीं निकल रहा है, लेकिन x कॉमन निकल रहा है, दोनों में से x कॉमन निकाल लेंगे, यहाँ से थ्री रिमेनिंग x की सिंगल पावर बचेगी क्योंकि स्क्वायर से कैंसिल आउट हो जाएगा एक नंबर, यहाँ से माइनस x तो आपका आउटसाइड है, सिर्फ फोर बचा यहाँ पे, प्लस दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है क्योंकि x भी कॉमन नहीं निकाल सकते और कोई डिजिट भी कॉमन नहीं निकाल सकते क्योंकि कोई नंबर डिवाइड ही नहीं कर रहा। जब कुछ भी कॉमन नहीं निकले तो वन निकलता है क्योंकि वन सबको डिवाइड कर सकता है। यहाँ पे क्या बचा थ्री एक्स माइनस में फोर।
ओके, अब ये दोनों, इसका सबसे पहले कि आपके ये दोनों सेम आते, इट मीन्स आपका क्वेश्चन सही है। ये दोनों हैं सेम तो सेम है, तो इट मीन्स ये दोनों कॉमन निकल जाएंगे, आउट निकल जाएंगे, यानी डिवाइड हो कर देंगे। तो यहाँ से सेम सेम कॉमन निकला, सिर्फ यहाँ पे क्या बचा एक्स, फिर आगे प्लस, यहाँ से सेम कॉमन आउट गया तो सिर्फ प्लस में वन बचा। दिस इज टू फैक्टर्स। ये क्वेश्चन नंबर हमारा four. Dear students, complete your work. Thank you.